Welcome guys, welcome to our YouTube channel, welcome to another learning video. आज के इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि किसी भी stock में या फिर स्क्रिप्ट में अगर आपको, अगर सो कॉल्ड आपने जैसे इसका आपने हेडलाइन पढ़ा होगा कि एक पावरफुल स्ट्रेटजी, ठीक है, पावरफुल स्ट्रेटजी जिससे हम लोग स्विंग्स कैप्चर कर पाएँ, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है स्विंग्स को कैप्चर करना, क्योंकि देखिए इसमें रिस्क रिवॉर्ड होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं स्विंग्स के ट्रेड खास करके। जैसे देखिए आप कहने को ये इंडसइंड बैंक का चार्ट है, ठीक है, फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम है। अब आप बताओ कि किसी भी लेवल पे सपोज आप यहाँ पर बाई करते हो, यहाँ पर आप है सो एग्जिट कर जाते हो, एसएल छोटा सा है, रिस्क रिवॉर्ड भी वन इस टू टू, यहाँ तक आपने टारगेट बुक किया। फिर मान लो कि आप इस लेवल पर करते हो, यहाँ बुक कर लेते हो, यहाँ सेल करते हो, आप यहाँ कवर कर लेते हो। तो ट्रेडिंग तो ऐसे भी होती है। तो स्कैल्पर्स आप कहो या फिर जो छोटे टाइम फ्रेम पे काम करते हैं फाइव मिनट्स या वन मिनट, तो इस तरीके से भी प्रॉफिट निकाला जा सकता है। लेकिन मेरा ये कहने का मतलब है कि एक स्विंग, स्विंग क्या होता है, जैसे कि अगर आप इसको चार्ट पर मैं इसको ड्राइंग करके बताऊं, इस तरीके से मार्केट मान लो चल रहा है, ठीक है। अब स्विंग्स कहाँ हुए, एक आपका यहाँ हुआ, एक आप ये देखो, सब हाई पॉइंट और लो पॉइंट्स को आप देखो, ठीक है, इसको हम लोग स्विंग्स कहते हैं। तो अगर मार्केट में आपको ये पता करना हो कि किस लेवल से ये स्विंग्स आने वाले हैं, ठीक है, तो आपको आपकी जो आपका जो रिस्क रिवॉर्ड या लेवल्स है ना, वो काफ़ी आसान हो जाता है। In short, in layman term में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। कोशिश ये करता है कि देखिए कि momentum कहाँ से मिलेगा। टॉपिक हमारा ये है कि momentum, एक ट्रेडर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है momentum. अगर आपको momentum मिल गया तो आप समझो कि आप ट्रेडिंग में प्रॉफिट, अगर किसी लेवल पर आप कहीं फंसे हो, इस लेवल पर समझो आपने सेलिंग कर दी या फिर आपने बाइंग कर दी, आप होल्ड करते रहो, दिन भर आप वेट करते रहो, momentum आता ही नहीं है। तो कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे आप ये क्लेरिफाई कर दो momentum? तो देखिए momentum के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है angle का होना। अब ये जो एक सिर्फ एक ऐसा वर्ड है जो आप देखिए कि आपकी थिंकिंग को कितना चेंज करके रख देगी। कंसेप्ट ऑफ angle इसे हम लोग कहेंगे, ठीक है, कंसेप्ट ऑफ angle. अब इस चीज़ में आपको ये देखना है कि momentum सिर्फ वहीं से आती है, momentum जो है सिर्फ उसी लेवल से आती है जहां पर आपको angle मिलता है, ठीक है। इस चीज़ को हम लोग चार्ट पर देखते हैं, ठीक है। देखिए इंडसइंड बैंक का ये चार्ट है और किसी भी लेवल से आप इसको देखने की कोशिश करें, देखिए यहाँ से सेलिंग आई, जब आपको ये फर्स्ट यहाँ पर आप ग्रीन कैंडल देखी ना, यहाँ देखो आप angle, ठीक है। अब इस यहाँ से जब मार्केट से फिर से सेलिंग शुरू होती है, अब आप देखो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं एंगुलर फॉर्म ले रहा है। देखिए स्ट्रेट लाइन इस तरीके से होता है, रेंज भी इसी तरीके से होगा, एकदम हॉरिजॉन्टल। अब ये हुआ angle, तो जहाँ कहीं भी angle बनता है वहाँ, वहाँ से एक अच्छी मूवमेंट चालू होती है। अब देखो कि यहाँ पे फिर से एक शार्प angle है, आप किसी भी, किसी भी पॉइंट पर देख लो वो एक angle ही है। जैसे मान लो कि इस तरह से यहाँ सेलिंग हुई, अगर अब अगर आपको ग्रीन कैंडल दिखती है तो ये हो सकता है कि एंगुलर फॉर्म ले ले। अब देखिए, अब ये ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, ये तो चलिए ये चीज़ हम लोग कोर्स में बताते हैं कि ठीक है, प्राइस एक्शन जो कोर्स है उसमें ये चीज़ें पता किया जा सकता है कि किस लेवल से आपको रिवर्सल मिल रहा है, किस लेवल से बाइंग आएगी, सेलिंग आएगी, वो सारी प्रोबेबिलिटीज़ है, वो एक अलग पार्ट है। लेकिन मैं इस वीडियो के थ्रू ये समझाना चाह रहा हूँ कि कंसेप्ट ऑफ angle, angle जहाँ भी है वहाँ पर momentum होता है। अब जैसे यहाँ पर आप देखो कि मार्केट फ्लैट चल रहा था, ठीक है, अब इसके बाद अचानक से सेलिंग आई, तो आप ये कह सकते हो 90 डिग्री का angle है। अब इस angle के बाद फिर से किसी न किसी एक पॉइंट से angle का ही फॉर्मेशन होगा, या तो वो रेंज बन जाएगा जो आपको मैंने कई और इससे पिछली जो सीरीज़ है या फिर जो आप वीडियो लेक्चर देखोगे उसमें मैंने आपको रेंजेस बताए वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल। अगर आपने वो नहीं देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा, आप उसे देख सकते हो कि किस तरह से मार्केट का नेचर होता है। दो ही मार्केट का नेचर होता है, वोलेटाइल नॉन वोलेटाइल। डिटेल्ड उसकी एनालिसिस आप सॉरी वो लेक्चर आप देख लेना। अब देखिए यहाँ पर भी अगर आप देखो तो क्या हो रहा है, एक angle से पहले फ्लैट मार्केट था, उसके बाद मार्केट ने एंगुलर फॉर्म लिया, उसके बाद या तो मार्केट फ्लैट होता और नहीं तो फिर angle बनेगा। तो देखिए फिर से ये आपको मिला ना ट्रेड, ये ट्रेड मिला, फिर उसके बाद क्या होता है फ्लैट, फिर angle फॉर्म। तो कहने का मतलब क्या है कि आप इस चीज़ से अगर किसी भी stock को या किसी भी stock के मूवमेंट को देखें, आप कंसेप्ट ऑफ angle आप लगा ले तो ये एक ऐसा वैल्यू एड है। उन, उन सारे कंसेप्ट में से ये समझो कि आप हाफ परसेंट भी कवर नहीं करता है, लेकिन एक ये इतना अच्छा कंसेप्ट है कि आप कहीं भी अगर आप जो भी एनालिसिस करते हो, टेक्निकल एनालिसिस हो, सपोर्ट रेसिस्टेंस कुछ भी ड्रॉ करते हो, लेकिन अगर ये कंसेप्ट लगाओगे ना तो मार्केट में आपको देखने का नज़रिया ही बदल जाएगा। अब जैसे कहीं भी आपको अगर फ्लैट दिख रहा है मार्केट, जैसे यहाँ पर मार्केट फ्लैट है, ठीक है, अब आप इसके बाद क्या एक्सपेक्ट करते हो, आइदर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन। अगर ब्रेकडाउन होता है नीचे की तरफ, ठीक है, तो अब यहाँ तो angle बन गया, उसके बाद क्या हुआ, मार्केट फ्लैट। अब इसके बाद क्या होगा, एंगुलर ही बनना है, तो अब मार्केट फिर से ऊपर। तो इस लेक्चर में आपको यही मैं बताना चाह रहा हूँ कि कंसेप्ट ऑफ angle को समझिए। किसी भी चार्ट पे आप इसके देखेंगे, कहीं भी देखेंगे तो सिर्फ एंटिसिपेशन होनी चाहिए एंगल्स की। और अगर आप इस हर चीज़ एंगुलर है, हर जो आपका स्विंग है वो एंगुलर है, तो आप इसके थ्रू कई सारे स्पॉट्स को ऐसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं जहाँ से एंगुलर और momentum जब भी आपको चाहिए तो फ्लैट स्ट्रक्चर से जब भी momentum करे तो एक angle से दूसरे angle तक मार्केट जाता है। वो आप, आप देख लो, ये इसी चीज़ को देख लो। अब आपको ये आइडेंटिफाई करना कि ये कहाँ होता है, यहाँ से क्यों सेलिंग हुई, that is the different thing, alright. तो I hope इस चीज़ को आप समझ पाए हो।